रूल आप 72 क्या है या कैसे काम करता है या कुछ नहीं मैतेमेटिस्क का एक छोटा सा सिद्धान्थ है इसमें आपको यह पता चलेगा कि कितने साल में आपका इन्वेस्टमेंट डबल हो जाएगा आपने किसी बैंक में एप्टि कराई है या 6% पर कराई है या 8% पर कराई है या 5% पर कराई है आपको जैसे यह 72 रूल एपलाई करेंगे उस इंट्रेस रेट पर आपको तुरंद पता चलेगा कि आपका पेसा कितने साल में डबल हो जाएगा चार साल में होगा, पांच साल में होगा, या आठ साल में होगा, या सिद्धान्त कैसे काम करता है, आईए, देखते हैं, Rule of 72, कैसे जाने, कितने साल में आपका investment डबल हो जाएगा, या कुछ नहीं है, या एक mathematics के एक छोटे से सिद्धान्त पर टिक काम करती है, इसको आपको क्या करना है, जो भी आपकी ब्याजदर है ना, जो भी ब्याजदर बेंग में जो भी देता है, जो भी आपको ब्याजदर देता है, या 6% देता है, या 5% या 8%, उसका आपको क्या करना है, ब्याजदर का 72, यानि 72 में भाग देने पर, जो कुल आएगा, उतने ही साल में आपका पेशा डबल हो जाएगा अब बेंग आपको आपकी FD पे कितना इंटरेस्ट दे रहा है 6 दे रहा है 8 दे रहा है या 5 percent दे रहा है आपको कुछ नहीं करना है जो भी व्याजदर बेंग दे है ना उस ब्याजदर को आप 72 में भाग दे दे जो कुल आएगा उत्रे ही साल में आपका प्रेसाद डबर हो जाएगा अब आपन फॉर एक्जांपल देखते हैं जैसे यह आपने एक लाग की करवई बेंक में ओके six percent इंट्रेस रेट पर आपको कुछ नहीं करना है च्छा का बाग 72 में दे दे इसका देने पर कितना आएगा फेल बारा या या यानि बारा साल में आपका पेसा डबल हो जाएगा बारा साल में या एक लाग रुपए आपका टू लेक हो जाएगा ठीक है यह तो six percent इंट्रेस रेट की बात करो मैं अगर मान लो अगर आपने और किसी अधर बेंग में प्राइड बेंग में पांच लाग की एबडी कराई ठीक है ना और वो कितने पर करे एट परसेंट इंट्रेस रेट पर ओके अब आपको कुछ नहीं करना है आपको छोटा सा ट्रिक अब बहुत से बहुत परसान रहते हैं किसी भी बेंग में अप्रेसा रहते हैं उस इंट्रेस पर तो आपको तुरंट पता चल जाएगा इतने एर में हमारा पैसा डबल हो जाएगा इसी के साथ आज यहीं मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिपिकेशन सबसे पिले आपको मिलती रहें